Hello friends, welcome to good morning Bharat. मैं हूं मनोज टंडन। आप सभी दोस्तों का इस चैनल पर तहे दिल से स्वागत है और आप सभी के माता पिता को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। फ्रेंड्स, आज बात करने वाले हैं हम लोग कंप्यूटर स्टोरेज डिवाइस के बारे में, कंप्यूटर मेमोरी के बारे में। ठीक है फ्रेंड्स, ये जो टॉपिक है आने वाले जो एग्जाम है और हाल ही में जो निकला हुआ क्या है छात्रावास अधीक्षक का एग्जाम है, उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हम लोग स्टोरेज डिवाइस से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट। ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले तो आपको स्टोरेज डिवाइस से सबसे पहला आपका क्वेश्चन क्या बनता है, तो आपको ये क्वेश्चन बनता है कि गुरुजी मेमोरी क्या है। ठीक है, या आपसे कहा जाता है कि मेमोरी किसे कहते हैं। ठीक है, इस तरह से तरह तरह के आपको क्वेश्चन घुमा घुमा करके पूछा जाएगा। चलिए जान लेते हैं हम लोग मेमोरी क्या है। तो आप सभी को पता है फ्रेंड्स, मेमोरी क्या है, एक प्रकार का स्टोरेज डिवाइस है। ठीक है, तो अगर आपके ऑप्शन में रहे कि मेमोरी क्या है, तो स्टोरेज डिवाइस अगर आपके ऑप्शन में होता है तो आपको क्या लगा देना है, स्टोरेज डिवाइस लगा देना है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। और मेमोरी किसको कहते हैं, तो कंप्यूटर का वह भाग जिसे हम लोग डाटा एवं प्रोग्राम रखते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, मेमोरी कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, कंप्यूटर का वह भाग जिसमें हम लोग क्या है डाटा एवं प्रोग्राम रखते हैं क्या कहलाता है, मेमोरी कहलाता है। तो कोई भी ऑप्शन आपके क्या है क्वेश्चन में हो, आपको क्या कर देना है, टिक कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, कभी कभी क्या होता है कि मेमोरी क्या है ना पूछ करके आपसे ये पूछ लिया जाता है कि कंप्यूटर का वह भाग जिसमें हम लोग डेटा एवं प्रोग्राम रखते हैं उसे क्या कहते हैं, ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होना है। कंप्यूटर का वह भाग जिसमें प्रोग्राम एवं डाटा रखे जाते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मेमोरी बोलते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो पहला क्वेश्चन आप शानदार तरीके से समझ गए होंगे। आपसे पूछेगा कि मेमोरी क्या है, तो मेमोरी एक प्रकार का स्टोरेज डिवाइस है। ठीक है, अगर ऑप्शन में होता है तो, नहीं तो फिर कंप्यूटर का वह भाग जिसमें डेटा एवं प्रोग्राम रखे जाते हैं क्या कहलाता है, मेमोरी कहलाता है। ठीक है, या तो फिर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कंप्यूटर का वह भाग जिसमें डेटा एवं प्रोग्राम रखे जाते हैं क्या कहलाता है, तो आपको लगाना है मेमोरी कहलाता है। ठीक है, तो आप पहला क्वेश्चन को शानदार तरीके से, जबरदस्त तरीके से समझ गए होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं और हमारा दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जाता है कि मेमोरी कितने प्रकार की होती है। ठीक है, ये आपका सीधा क्वेश्चन है, सीधा सीधा आपको इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको बताना है कि गुरुजी मेमोरी कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की होती है। ठीक है, आपको क्या है, मेमोरी कितने प्रकार की होती है, तो दो प्रकार की होती है। एक आपका प्राइमरी मेमोरी होता है और एक आपका क्या है, द्वितीयक मेमोरी होता है। ठीक है फ्रेंड्स, जिसको प्राथमिक मेमोरी और द्वितीयक मेमोरी कहते हैं, या फिर प्राइमरी मेमोरी या फिर सेकेंडरी मेमोरी कहते हैं। ठीक है, तो ये क्या है आपका सिंपल क्वेश्चन है, सरल क्वेश्चन है, इसको भी आप क्या है शानदार तरीके से समझ गए होंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, प्राथमिक मेमोरी किसे कहते हैं? तो क्या करना है आपको, एकदम शानदार तरीके से, जबरदस्त तरीके से आपको जवाब देना है कि गुरुजी कंप्यूटर की जो मेन मेमोरी होती है वो क्या कहलाती है? प्राथमिक मेमोरी कहलाती है। ठीक है, प्राथमिक मेमोरी को ही हम लोग सेमीकंडक्टर मेमोरी या फिर प्राइमरी मेमोरी कहते हैं। ठीक है, और अगर आपसे पूछ ले कि प्राइमरी मेमोरी किस तरह के डाटा को रखती है तो आपको बताना है गुरुजी प्राइमरी मेमोरी केवल ऐसे डाटा अथवा प्रोग्राम को स्टोर रखती है जिसे वर्तमान समय में सीपीयू द्वारा क्या है, प्रोसेस किया जाता है। तो एकदम शानदार तरीके से, जबरदस्त तरीके से हमारा ये तीसरा क्वेश्चन आप समझ गए होंगे और क्या है, जबरदस्त तरीके से आप क्या है जवाब दे सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है प्राथमिक मेमोरी के अंतर्गत कौन-कौन सी मेमोरी आती है। ठीक है, या फिर आपसे ये पूछा जाता है कि इनमें से कौन प्राथमिक मेमोरी है या फिर इनमें से कौन प्राथमिक मेमोरी नहीं है। ठीक है, तो क्या करना है आपको, एकदम शानदार तरीके से, जबरदस्त तरीके से आपको क्या है समझना है कि प्राइमरी मेमोरी के अंतर्गत कौन-कौन सी मेमोरी आती है। तो रैम, रोम और क्या है कैश मेमोरी, ये तीनों मेमोरी आपकी प्राथमिक मेमोरी है। ठीक है, जो कोई भी आपके ऑप्शन में हो उसको क्या कर देना है, टिक लगा देना है। ठीक है, और अगर आपसे पूछे इनमें से कौन प्राथमिक मेमोरी नहीं है तो इन तीनों के अलावा अगर आपसे कोई दूसरा दिखता है तब उसको क्या कर देना है, शानदार तरीके से, जबरदस्त तरीके से आपको टिक लगा देना है। तो एकदम शानदार तरीके से, जबरदस्त तरीके से आप हमारा ये चौथा क्वेश्चन भी समझ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और आपसे अगला क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि गुरुजी द्वितीयक मेमोरी किसे कहते हैं। तो द्वितीयक मेमोरी किसको कहेंगे? कंप्यूटर की जो बाह्य मेमोरी होती है वो आपकी क्या कहलाती है, द्वितीयक मेमोरी कहलाती है। ठीक है, इसको कहेंगे कंप्यूटर की जो बाह्य मेमोरी होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, द्वितीयक मेमोरी कहते हैं। द्वितीयक मेमोरी में फाइल को सेव कर कंप्यूटर को अगर बंद कर देते हैं तब भी जो हमारा डाटा है वो क्या रहता है, यथावत बना रहता है। ठीक है, एक बार फिर से सुन लेते हैं कि द्वितीयक मेमोरी में क्या होता है, फाइल को अगर सेव कर देते हैं और कंप्यूटर हमारा बंद भी हो जाता है तब भी जो हमारा डाटा है वो क्या रहता है, यथावत बनी रहती है। ठीक है फ्रेंड्स, द्वितीयक मेमोरी को ही हम लोग स्थायी मेमोरी कहते हैं। द्वितीयक मेमोरी क्या है, आपका एक प्रकार का स्थायी मेमोरी है। तो अगर आपको इनमें से कोई भी ऑप्शन में दिखता है, अगर आपसे पूछा जाता है कि द्वितीयक मेमोरी क्या है और आपको इनमें से कोई भी आपके ऑप्शन में रहता है तो उसको क्या कर देना है, आपको टिक कर देना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि द्वितीयक मेमोरी के अंतर्गत कौन-कौन सी मेमोरी आती है, या तो फिर इनमें से कौन द्वितीयक मेमोरी है या फिर इनमें से कौन द्वितीयक मेमोरी नहीं है। तो सबसे पहले आपको काम क्या करना है, द्वितीयक मेमोरी को शानदार तरीके से, जबरदस्त तरीके से समझ लेना है। ठीक है, तो आप कहेंगे गुरुजी हार्ड डिस्क है, पेन ड्राइव है, सीडी है, डीवीडी है और फ्लॉपी डिस्क, ये सभी क्या है हमारे द्वितीयक मेमोरी है गुरुजी। शानदार तरीके से, जबरदस्त तरीके से आपको क्या करना है, बता देना है। तो अगर आपसे ये पूछ ले कि इनमें से कौन द्वितीयक मेमोरी है और अगर इनमें से कोई भी ऑप्शन आपको दिख जाता है तो उनको क्या करना है, आपको शानदार तरीके से टिक लगा लेना है। और अगर आपसे ये पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन द्वितीयक मेमोरी नहीं है तो इनको छोड़ करके अगर आपको कोई ऑप्शन में दिख जाता है तो उनको शानदार तरीके से क्या कर देना है, टिक लगा देना है। मुझे उम्मीद है आप सभी भाई बहन को ये वीडियो क्या है शानदार तरीके से, ज़बरदस्त तरीके से समझ में आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो समझ में आ रहा है तो आपको क्या कर देना है, शानदार तरीके से लाइक करके बता देना है। जी हाँ गुरुजी, बिल्कुल समझ में आ रहा है। और प्रत्येक भाई प्रत्येक बहन तक क्या कर देना है, इस वीडियो को पहुँचा देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, प्राइमरी मेमोरी को और किन किन नामों से जानी जाती है। तो आपको शानदार तरीके से पहले समझ लेना है कि गुरुजी प्राइमरी मेमोरी को हम लोग मुख्य मेमोरी कहते हैं, प्राइमरी मेमोरी को हम लोग मेन मेमोरी कहते हैं, प्राइमरी मेमोरी को हम लोग इंटरनल मेमोरी कहते हैं, प्राइमरी मेमोरी को हम लोग सेमीकंडक्टर मेमोरी कहते हैं और प्राइमरी मेमोरी को हम लोग भीतरी मेमोरी भी कहते हैं। ठीक है, तो ये सभी क्या हैं आपके प्राइमरी मेमोरी के नाम हैं। इनको आपको शानदार तरीके से, ज़बरदस्त तरीके से पढ़ लेना है, शानदार तरीके से आपको क्या करना है, नोट्स बना लेना है। ठीक है, एक बार फिर से देख लेते हैं। प्राइमरी मेमोरी को हम लोग मुख्य मेमोरी कहते हैं, प्राइमरी मेमोरी को हम लोग मेन मेमोरी कहते हैं, प्राइमरी मेमोरी को हम लोग इंटरनल मेमोरी कहते हैं, प्राइमरी मेमोरी को हम लोग सेमीकंडक्टर मेमोरी कहते हैं और प्राइमरी मेमोरी को ही हम लोग भीतरी मेमोरी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा क्वेश्चन है, द्वितीयक मेमोरी को और किन किन नामों से जानी जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो द्वितीयक मेमोरी को भी किन किन नामों से जानी जाती है उसको भी हम लोग क्या है शानदार तरीके से देख लेते हैं, ज़बरदस्त तरीके से क्या करते हैं देख लेते हैं। तो आप कहेंगे गुरुजी कंप्यूटर की जो द्वितीयक मेमोरी है उसको हम लोग क्या कहते हैं, बाह्य मेमोरी कहते हैं। ठीक है, सहायक मेमोरी कहते हैं, बैंकिंग स्टोरेज मेमोरी कहते हैं, स्थायी मेमोरी कहते हैं और क्या कहा जाता है, ऑक्सिलरी मेमोरी कहा जाता है। तो ये सभी क्या हैं आपके द्वितीयक मेमोरी के अन्य नाम हैं। ठीक है, एक बार पुनः देख लेते हैं। कंप्यूटर की जो द्वितीयक मेमोरी है उसको हम लोग बाह्य मेमोरी कहते हैं, सहायक मेमोरी कहते हैं, बैंकिंग स्टोरेज मेमोरी कहते हैं, स्थायी मेमोरी कहते हैं और क्या कहते हैं, ऑक्सिलरी मेमोरी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। और जो द्वितीयक मेमोरी की क्या-क्या विशेषताएं हैं उनके बारे में भी हम लोग क्या है इसी क्वेश्चन में डिस्कस कर लेते हैं। तो क्या है, द्वितीयक मेमोरी की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं फ्रेंड्स। द्वितीयक मेमोरी की क्या है, स्टोरेज क्षमता आपकी अधिक होती है, डाटा एक्सेस गति क्या होती है, कम होती है और एक प्रकार की क्या होती है, ये स्थायी डिवाइस होती है, स्थायी मेमोरी होती है। ठीक है, फाइल को अगर हम लोग सेव करके कंप्यूटर को बंद कर दें तो डाटा हमारा क्या रहता है, यथावत बनी रहती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये क्या है आपके द्वितीयक मेमोरी की विशेषताएं हैं। अगला आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, स्थायी मेमोरी किसे कहते हैं? तो किसको हम लोग स्थायी मेमोरी कहेंगे फ्रेंड्स? तो बिजली बंद हो जाने पर जो स्टोरेज अपना डाटा रखती है उसे हम लोग क्या कहते हैं? स्थायी मेमोरी कहते हैं। और द्वितीयक मेमोरी क्या है? एक प्रकार की स्थायी मेमोरी है। पुनः हम लोग एक बार पढ़ लेते हैं फ्रेंड्स, क्या है? बिजली बंद हो जाने पर जो स्टोरेज अपना डाटा रखती है उसको हम लोग क्या कहते हैं? स्थायी स्टोरेज डिवाइस कहते हैं, स्थायी मेमोरी कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और कौन सी हमारी स्थायी मेमोरी होती है? तो जो द्वितीयक मेमोरी होती है वो क्या होती है? हमारी स्थायी मेमोरी होती है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, अस्थायी मेमोरी किसे कहते हैं? तो किसको हम लोग अस्थायी मेमोरी कहेंगे फ्रेंड्स? तो ऐसी मेमोरी जो बिजली बंद हो जाने पर अपना डाटा क्या करती है? खो देती है, क्या कहलाती है? अस्थायी स्टोरेज डिवाइस कहलाती है। तो एकदम शानदार तरीके से, ज़बरदस्त तरीके से क्या है, आप अस्थायी मेमोरी के बारे में समझ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम लोग अपना अगला क्वेश्चन लेते हैं कि रैम क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको रैम का फुल फॉर्म जान लेना है फ्रेंड्स। रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? तो रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। क्या होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी कहा जाता है रैम को। ठीक है फ्रेंड्स, अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? तो यह एक क्या है? प्राथमिक मेमोरी है। रैम क्या है? एक प्राथमिक मेमोरी है। रैम को ही हम लोग क्या है? वोलाटाइल मेमोरी कहते हैं और या फिर अस्थायी मेमोरी कहते हैं। ठीक है, अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि वोलाटाइल मेमोरी कौन सी है, तो कौन सी है? रैम है। ठीक है, और अस्थायी मेमोरी कौन सी है? तो रैम ही है। ठीक है फ्रेंड्स, कंप्यूटर में स्थित मेमोरी है और कौन सी कंप्यूटर में स्थित मेमोरी है अगर आपको पूछे तो रैम क्या है? कंप्यूटर में स्थित मेमोरी है। जो आपके कंप्यूटर में पाए जाते हैं वो कौन सी मेमोरी पाई जाती है? तो रैम पाई जाती है फ्रेंड्स। तो एकदम शानदार तरीके से, ज़बरदस्त तरीके से क्या है, आप रैम के बारे में समझ गए होंगे। एक बार फिर से देख लेते हैं, रैम को हम लोग रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते हैं। यह एक प्रकार का प्राथमिक मेमोरी है। रैम हमारा क्या है? वोलाटाइल मेमोरी है, अस्थायी मेमोरी है। और रैम क्या है? कंप्यूटर में पाए जाने वाली मेमोरी है, कंप्यूटर में स्थित मेमोरी है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, रैम की क्या-क्या विशेषताएं हैं। चलिए हम लोग रैम की विशेषताएं जान लेते हैं। तो अगर आपको ऐसा पूछ लिया जाता है कि किसकी प्रकृति विघटित हो जाती है, तो आप लिखेंगे कि रैम की प्रकृति क्या हो जाती है? विघटित हो जाती है। रैम आपका दो प्रकार का पाया जाता है, एक को आपका एस रैम कहते हैं, एक को आपका डी रैम कहते हैं। एस रैम का नाम क्या है? तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? स्टैटिक रैम कहते हैं। और डी रैम को हम लोग क्या कहते हैं? तो डायनेमिक रैम कहा जाता है। ये जो आपका स्टैटिक रैम है, एस रैम है, इसकी गति क्या होती है? अधिक होती है, तेज होती है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे हमने देख भी लिया है कि रैम क्या है, एक प्रकार का प्राथमिक मेमोरी है, रैम आपका वोलाटाइल मेमोरी है, रैम आपका अस्थायी मेमोरी है और कंप्यूटर में स्थित मेमोरी कौन सी है? तो रैम ही है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रोम क्या है? तो सबसे पहले आपको क्या कर लेना है फ्रेंड्स, रोम का आपको फुल फॉर्म जान लेना है। रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? तो रीड ओनली मेमोरी होता है। ठीक है, रोम का फुल फॉर्म क्या है? तो रीड ओनली मेमोरी होता है। यह एक प्रकार का स्थायी मेमोरी है फ्रेंड्स, और ये क्या है आपका नॉन वोलाटाइल मेमोरी है। अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन नॉन वोलाटाइल मेमोरी है तो आप किस पर टिक लगाएंगे? रोम पर आपको टिक लगाना है कि गुरुजी नॉन वोलाटाइल मेमोरी कौन सी है, तो रोम है। अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि कंप्यूटर की बिल्ट इन मेमोरी किसको कहा जाता है, तो आप कहेंगे गुरुजी रोम क्या है, कंप्यूटर की बिल्ट इन मेमोरी कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, रोम की क्या-क्या विशेषताएं हैं? तो रोम की क्या-क्या विशेषताएं हैं फ्रेंड्स, चलिए देख लेते हैं। रोम में क्या होता है, मूल निवेश निगमन प्रणाली कंप्यूटर में विद्यमान रहती है। रोम के निम्न प्रकार होते हैं फ्रेंड्स, जिसमें आपको P ROM, E P ROM, E E P ROM ये सभी आपको मिल जाएंगे। इसमें से जो आपका पी रोम होता है, इसमें क्या होता है, त्रुटि हो जाने पर सुधार नहीं सकते, आप सुधार क्या है नहीं कर सकते। ठीक है फ्रेंड्स, पी रोम में क्या होता है, अगर आप उसका एक बार उपयोग कर लिए हैं, ठीक है, तो दोबारा आप उसको क्या है संशोधित नहीं कर सकते। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि किस रोम में क्या है, एक बार आप उसका उपयोग कर लिए हैं तो दोबारा उसको संशोधित नहीं कर सकते, तो कौन सा रोम हो जाएगा, पी रोम हो जाएगा। अगला है आपका जो ई पी रोम होता है वो वैद्युत रूप से क्या होता है, प्रोग्राम योग्य एवं पराबैंगनी होता है। ठीक है फ्रेंड्स, जो ई रोम होता है वो क्या होता है, तो वैद्युत रूप से प्रोग्राम योग्य एवं क्या होता है, पराबैंगनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, स्टोरेज माध्यम की क्षमता की इकाई कौन सी होती है? तो स्टोरेज माध्यम की क्षमता की इकाई क्या होती है फ्रेंड्स, बाइट होती है। क्या होती है, बाइट क्या है आपके स्टोरेज माध्यम की क्षमता की इकाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कंप्यूटर मेमोरी की बढ़ती हुई इकाई का क्रम है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग कंप्यूटर मेमोरी की जो बढ़ती हुई इकाई का क्रम जान लेते हैं। तो सबसे पहला आपका के बी आता है, फिर उसके बाद आपका एम बी आता है, फिर आपका जी बी आता है, फिर क्या है टी बी आता है, फिर आपका क्या आता है पी बी आता है। तो ये क्या है फ्रेंड्स, आपकी कंप्यूटर मेमोरी की बढ़ती हुई इकाई का क्या है क्रम है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में प्रयुक्त सबसे तेज मेमोरी कौन सी है? तो कंप्यूटर में सबसे तेज मेमोरी कौन सी होती है फ्रेंड्स? रजिस्टर मेमोरी होती है। आपको लिखना है कि कंप्यूटर में प्रयुक्त सबसे तेज मेमोरी कौन सी है, तो रजिस्टर मेमोरी होती है। ठीक है, यह मेमोरी क्या होता है? तो यह सीपीयू में स्थित होता है। इसका जो स्टोर क्षमता है वो क्या होता है फ्रेंड्स? बहुत ही कम होता है। ठीक है, तो सबसे तेज मेमोरी कौन सी है? रजिस्टर मेमोरी है। यह कहाँ उपस्थित होता है? तो सीपीयू में उपस्थित होता है और इसकी स्टोरेज किस प्रकार की होती है? तो बहुत ही कम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैश मेमोरी क्या है? तो कैश मेमोरी किसको कहते हैं फ्रेंड्स? कंप्यूटर के स्पेस जिसमें डाटा लोड होता है कैश मेमोरी कहलाती है। कैश मेमोरी क्या होता है फ्रेंड्स? तो ये एक प्रकार का प्राथमिक मेमोरी है। ठीक है, कंप्यूटर प्रोग्राम द्वारा सबसे अधिक बार काम में लिए जाने वाले जो निर्देश होते हैं वो कैश मेमोरी से ही लिए जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सभी क्या हैं आपके कैश मेमोरी के संबंधित हैं। ठीक है, एक बार फिर से देख लेते हैं। कंप्यूटर में जो स्पेस जिसमें डाटा लोड होता है कैश मेमोरी कहलाती है। कैश मेमोरी एक प्रकार की प्राथमिक मेमोरी है। ठीक है, कंप्यूटर प्रोग्राम द्वारा सबसे अधिक बार काम में लिए जाने वाले जो निर्देश हैं वो कैश मेमोरी से ही ली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैश मेमोरी को और अन्य किन नामों से जाना जाता है? तो कैश मेमोरी को और किन नामों से जाना जाता है फ्रेंड्स? तो कैश मेमोरी को ही आपका सीपीयू मेमोरी कहा जाता है, ताक्षणिक मेमोरी कहा जाता है और हाई स्पीड मेमोरी कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, किन किन नामों से जाना जाता है? तो सीपीयू मेमोरी कहते हैं, ताक्षणिक मेमोरी कहते हैं और हाई स्पीड मेमोरी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि कौन सी इंटरनल मेमोरी होती है और कौन आपका एक्सटर्नल मेमोरी होती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम लोग इंटरनल मेमोरी किसको कहेंगे? जितनी भी आपकी प्राइमरी मेमोरी है वो आपकी क्या कहलाती है? इंटरनल मेमोरी कहलाती है। ठीक है, और जो भी आपके द्वितीयक मेमोरी हैं वो सभी क्या हैं आपके एक्सटर्नल मेमोरी कहलाती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ से भी आपका क्वेश्चन बनता है कि इनमें से किसको इंटरनल मेमोरी कहते हैं, इनमें से किसको एक्सटर्नल मेमोरी कहते हैं। तो ये था फ्रेंड्स कंप्यूटर के स्टोरेज से संबंधित इंपॉर्टेंट पॉइंट। उम्मीद है आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा, शानदार तरीके से, ज़बरदस्त तरीके से क्या है समझ में आया होगा। यदि वीडियो आपको समझ में आया है, वीडियो आपको नॉलेजेबल लगा है, तो वीडियो को आपको लाइक शेयर कर देना है। ठीक है, और ऐसी ही जानकारी के लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी कंप्यूटर के नॉलेज के साथ। तब तक के लिए क्या है, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए। पुनः आप सभी के माता-पिता को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।